Hindi Madhyam Ki Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम ncert के कक्षा 10वीं के गणित के अध्याय 11 रचनाएँ की रचना 11.1 की रचना करेंगे। रचना 11.1 रचना 11.1 में दोस्तों हमें एक दिए हुए रेखाखंड का विभाजन करना होगा। कैसे एक रेखाखंड को हमें दिए हुए अनुपात में विभाजित करना होगा। तो एक रेखाखंड हमें ये भी दिया होगा, जैसे कि जैसे कि ये है, ठीक है। अब इसे हमें m अनुपात n के अनुपात में विभाजित करना होगा, ठीक है। जैसे कि इस AB को हम दो भागों में बांट देंगे, AP और PB, ठीक है। तो AP हो जाएगा m और PB हो जाएगा n, ठीक है। जब हम AP अनुपात PB करेंगे तो हमें m अनुपात m n मिलना चाहिए, ठीक है। तो यही है रचना 11.1 कि एक दिया हुआ रेखाखंड होगा, उसे दो भागों में दो m अनुपात n में विभाजित करना है, ठीक है हमें। तो आइए देखते हैं कि हम इसको इसकी रचना कैसे करेंगे। तो अब हम रचना को समझ लेते हैं। तो इस प्रक्रिया को समझने के लिए हम क्या करते हैं, m बराबर तीन और n बराबर दो ले लेते हैं, ठीक है। तो अब हम तीन अनुपात दो में विभाजित करेंगे दिए गए रेखाखंड AB को। रचना के चरण, ठीक है। तो सबसे पहले तो AB हमें दिया हुआ है एक रेखाखंड, ठीक है, ये तो हमें दिया हुआ है। तो रचना का पहला चरण होगा, जो भी AB रेखाखंड दिया है उससे न्यून कोण बनाती हुई कोई किरण AX खींचते हैं, ठीक है। तो एक किरण AX खींची हमने जो न्यून कोण बनाती है AB के साथ, ठीक है। न्यून कोण होता है दोस्तों नब्बे डिग्री से कम का कोण, ये हो गया। अब चरण दो में AX पर हमें पांच बिंदु लेने हैं और पांच कैसी आई संख्या हमारी, n बराबर m बराबर m बराबर तीन है और n बराबर दो है, तो m और n को जोड़ेंगे तो तीन धन दो हो जाएगा पांच। तो AX पर हमें पांच बिंदु लेने हैं, उनका नामकरण भी कर देते हैं, A1, A2, A3, A4 और A5, ठीक है। इस प्रकार अंकित करेंगे कि वो बराबर दूरी पर हो। A से A1 की जो दूरी हो वही दूरी A1 से A2 हो, वही दूरी A2 से A3 हो, वही A3 से A4 हो, वही A4 से A5 हो। कैसे हो ये अभी आपको समझ में आएगा। तो प्रकार उठाइए, ठीक है, प्रकार का नुकीला हिस्सा बिंदु A पर रखिए और पेंसिल को कुछ दूरी पर ले जाइए नुकीले हिस्से से, ठीक है। ये दूरी कुछ भी हो सकती है, अपनी सुविधा के अनुसार आपको लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, जैसे हमें पांच बिंदु अंकित करने हैं तो ये दूरी इतनी रखिए कि ये पांच बिंदु अंकित हो जाए आपके ना, ये x से बाहर ना चले जाएं, ठीक है। तो इतनी दूरी रखनी है, ठीक है। तो रख दी और एक चाप लगा दीजिए। अब ये चाप AX को जहां काटेगा उसे मान लेंगे A1 बिंदु हम, ठीक है। ये A1 बिंदु हो गया। अब जितनी चाप की दूरी ली थी हमने उतनी ही रखनी है, ठीक है, उतनी ही रखनी है। पर अब रख देंगे प्रकार को हम बिंदु A1 पर, प्रकार के नुकीले हिस्से को बिंदु A1 पर रख देंगे और जितनी दूरी पहले रखी थी, ठीक है, प्रकार और प्रकार के नुकीले हिस्से और पेंसिल की उतने ही दूरी रखेंगे, उसको बदलेंगे नहीं। और फिर एक और चाप लगा देंगे। ये चाप AX किरण को जहां काटेगा, ठीक है, उसे मान लेंगे हम बिंदु A2, ठीक है। अब प्रकार में नुकीले हिस्से और पेंसिल की दूरी वही रखनी है, प्रकार का नुकीला हिस्सा रख देंगे बिंदु A2 पर और एक चाप लगा देंगे। ये चाप AX को जहां काटेगा उस बिंदु को मान लेंगे बिंदु A3।
अब दूरी वही रखनी है नुकीले हिस्से और पेंसिल की, और प्रकार का नुकीला हिस्सा रख देंगे ए थ्री पर और एक चाप लगा देंगे पेंसिल से। ये चाप जहाँ काटेगा ए एक्स को, उसे मान लेंगे बिंदु ए चार, ठीक है। अब दूरी वही रखेंगे और प्रकार का नुकीला हिस्सा रख देंगे ए फोर पर और पेंसिल से लगा देंगे एक चाप। ये चाप जहाँ ए एक्स को काटेगा उसे मान लेंगे हम बिंदु ए फाइव। तो हमारे बिंदु A one, A two, A three, A four, A five हमने बना दिए जो हमें बनाने थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ए से ए वन की जो दूरी है वही दूरी ए वन से ए टू है, वही ए टू से ए थ्री है, वही ए थ्री से ए फोर है, वही ए फोर से ए फाइव है, वही हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। और ये बराबर दूरी क्यों है? क्योंकि हमने प्रकार में नुकीले हिस्से और पेंसिल की दूरी को समान रखा था चाप लगाते समय, ठीक है। अब आ जाते हैं तीसरे हिस्से पर, तीसरे चरण पर। बी और ए फाइव को मिला दीजिए, ठीक है। बी बिंदु ये है, ए फाइव बिंदु ये है, इन दोनों को मिला दीजिए। तो इन दोनों को मिला देते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब आ जाते हैं चरण चार पर। तो चरण चार में है बिंदु ए थ्री से होकर जाने वाली। अब ए थ्री को ही क्यों पकड़ा? क्योंकि m बराबर यहाँ पर तीन है, ठीक है, इसलिए ए थ्री से होकर जाने वाली और ए पाँच बी के समांतर एक रेखा खींचिए जो ए बी को बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करती हो। तो ए पाँच बी के समांतर एक रेखा खींचनी है जो ए थ्री से जाती हो, ठीक है, और ए बी को जहाँ प्रतिच्छेद करेगी उसे मानेंगे हम बिंदु सी। तो दोस्तों समांतर रेखा खींचने की प्रक्रिया आप समझ लीजिए, बहुत ही आसान है। ए पाँच बी के समांतर हमें खींचना है, ठीक है, तो प्रकार ली, उठाई हमने प्रकार, नुकीला हिस्सा रख दिया ए पाँच पर, ठीक है, और थोड़ी सी दूरी लेके अपने हिसाब से सुविधा के अनुसार, ठीक है, और पेंसिल से एक लगा दिया चाप, थोड़ा बड़ा चाप लगाया ताकि ये चाप जो है ए एक्स को भी काटे और ए फाइव बी को भी काटे, ठीक है, और फिर यहाँ पे हमने बिंदु दर्शा दिए, ठीक है, ये दोनों बिंदु, एक जो ए एक्स को काट रहा है चाप और दूसरा जो ए पाँच बी को काट रहा है, ठीक है। अब ये दूरी को इतना ही रखेंगे, ठीक है, और जो है प्रकार को ले जाएँगे हम ए थ्री पर, क्योंकि ए थ्री से समांतर रेखा खींचनी है, ठीक है, और लगा देंगे चाप, चाप लगा दीजिए, ठीक है, चाप लगा देंगे। अब ये जो चाप है ये ए एक्स को जहाँ काटेगा वहां पर बिंदु से दर्शा देंगे, ठीक है, एक तो ये हो गया। अब क्या करना है हमको, फिर से प्रकार ली, अब इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी नापेंगे। जो हमने पहला चाप लगाया था ए पाँच से, ठीक है, तो वो दो बिंदु मिले थे, एक ए एक्स पर और एक ए पाँच बी पर, ठीक है, ये दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी प्रकार से नापेंगे, ठीक है। आप कहोगे कि स्केल से भी नाप सकते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रकार से नापना है, क्यों, आपको अब समझ में आएगा, ठीक है। फिर उतने ही प्रकार का में पेंसिल और नोक की दूरी उतनी ही रखेंगे। अब प्रकार का नुकीला हिस्सा रख देंगे। जब हमने ए थ्री से जो चाप लगाया था और जो वो चाप ए एक्स को जहाँ काटा था जिस बिंदु पर, वहां पर रख देंगे प्रकार के नुकीले हिस्से को और एक चाप काट देंगे, ठीक है। अब ये दोनों चाप, ये लाल वाला और जो अभी वाला चाप है, जहां मिलेंगे वहां एक बिंदु रख देंगे, ठीक है, एक बिंदु मिल गया हमको दोनों चाप को काटता हुआ। अब ए थ्री से और ये जो दोनों चाप काट रहे थे एक दूसरे को, वहां से जाते हुए एक रेखा खींच देंगे और वो रेखा जहां पर भी ए बी को प्रतिच्छेद करेगी वो होगा हमारा बिंदु सी, ठीक है, ये होगा हमारा बिंदु सी।
तो दोस्तों अब ए थ्री सी और ए फाइव बी ये क्या होंगे, समांतर होंगे। यही तरीका है दोस्तों समांतर रेखा खींचने का, ठीक है। तो इस तरीके को अच्छे से आप समझ लीजिए। अगर अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो वीडियो को दोबारा से देख लीजिएगा, ठीक है, बहुत आसान तरीका है, ठीक है। अब दोस्तों ए सी अनुपात सी बी जो होगा वही होगा हमारा तीन अनुपात दो, ठीक है। ए सी और सी बी ये अब तीन अनुपात दो में विभाजित हो गया रेखाखंड ए बी, ए सी और सी बी में ए सी होगा तीन और सी बी होगा दो, ये इनका अनुपात होगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि तब ए सी अनुपात सी बी बराबर होगा तीन अनुपात दो के। तो दोस्तों ये तो हो गई रचना। अब हमें रचना की प्रमाणिकता देखनी है, रचना का औचित्य देखना है, ठीक है, रचना को सिद्ध करना है कि जो हमने किया है वो सही किया है। तो भाई लोगों रचना तो हो गई, अब रचना की प्रमाणिकता कर लेते हैं कि जो हमने किया है वो सही किया है कि नहीं। तो दोस्तों रचना करते समय हमने क्या किया था, ये जितने बिंदु लिए थे A one, A two, A three, A four, A five, ये सब बराबर दूरी पे लिए थे, इसलिए ए ए वन बराबर ए वन, ए टू बराबर ए टू, ए थ्री बराबर ए थ्री, ए फोर बराबर ए फोर, ए फाइव था, ठीक है। तो अब देखिए ए ए थ्री, ए से लेके ए थ्री तक के बीच की दूरी ये कितनी होगी, ये होगी ए ए वन धन ए वन ए टू धन ए टू ए थ्री। तो वही तो लिखा है मैंने यहाँ पर, ए ए थ्री बराबर ए ए वन धन ए वन ए टू धन ए टू ए थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों देखिए ए ए थ्री बराबर ए ए वन को तो ए ए वन ही लिख दिया, धन A one A two, A one A two किसके बराबर है, ए ए वन के, तो हमने लिख दिया ए ए वन धन ए टू ए थ्री, तो A two A three, A two A three भी ए ए वन के बराबर है तो लिख दिया ए ए वन। अब देखो तीन बार आ गया ए ए वन, तो ए ए थ्री किसके बराबर हो जाएगा, तीन गुणा ए ए वन के, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया। अब A three A five, A three से ए पाँच तक के बीच की दूरी निकाल लेते हैं, वो कितनी होगी, ए थ्री ए फोर धन ए फोर ए फाइव, तो वही तो लिखा है, और क्या लिखा है, ए थ्री ए फाइव बराबर ए थ्री ए फोर धन ए फोर ए फाइव, ठीक है। अब ए थ्री ए फाइव बराबर ए थ्री ए फोर किसके बराबर है, ए ए वन के, तो वो लिख दिया, धन का चिन्ह लगा दिया। ए फोर ए फाइव वो भी ए ए वन के बराबर है तो ए ए वन लिख दिया। तो ए थ्री ए फाइव किसके बराबर आ जाएगा हमारा, देखो दो बार ए ए वन लिखा है तो दो गुणा ए ए वन के बराबर आ जाएगा, बहुत बढ़िया। अब ए ए थ्री बटे ए थ्री ए फाइव, तो ए ए थ्री है तीन गुणा ए ए वन लिख दिया, बटे ए थ्री ए फाइव है दो गुणा ए ए वन वो लिख दिया। ऊपर भी ए ए वन है और नीचे भी ए ए वन है, दोनों आपस में कट जाएंगे, thank you very much करेंगे एक दूसरे को। तो ए ए थ्री बटा ए थ्री ए पाँच हो जाएगा हमारा तीन बटा दो, ठीक है, ये मिल गया हमको। तो ए ए थ्री बटा ए थ्री ए पाँच का अनुपात मिल गया तीन बटा दो।
अब हमने ए थ्री सी जो खींचा था वो समांतर खींचा था ए पाँच बी के, ए थ्री ए थ्री सी जो खींचा था हमने ए थ्री सी वो ए पाँच बी के समांतर खींचा था, ठीक है। ये दोनों समांतर थे, ए थ्री सी समांतर था ए पाँच बी के, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं त्रिभुज ए ए पाँच बी में, ठीक है, ये बड़े त्रिभुज में। तो दोस्तों अब आपको जाना पड़ेगा अध्याय छः में। अध्याय छः में एक प्रमेय पड़ी थी, प्रमेय छः दशमलव एक, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय। वो वीडियो भी आप हमारा देख सकते हैं, प्रमेय छः दशमलव एक का वीडियो, आपको समझ आ जाएगा सारा अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो, ठीक है। तो उस वीडियो में हमने क्या सिद्ध किया था, हमने सिद्ध किया था कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाएँ एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ए पाँच बी जो है वो त्रिभुज की एक भुजा है, इस भुजा के समांतर हमने एक रेखा खींची ए थ्री सी, ठीक है, जो कि त्रिभुज की अन्य दो भुजाएँ ए ए पाँच को बिंदु ए थ्री पर और ए बी को बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये जो अन्य दो भुजाएँ हैं समान अनुपात में एक ही अनुपात में विभाजित हो जाएँगी आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय से, ठीक है। इसका मतलब है कि ए सी बटा सी बी, ए सी और सी बी, ठीक है, ये दोनों का जो अनुपात होगा वो किसके बराबर होगा, ए ए थ्री और ए थ्री ए पाँच, ठीक है। तो हमने लिख दिया ए सी बटा सी बी बराबर होगा ए ए थ्री बटा ए थ्री अनु ए थ्री ए पाँच, ठीक है। और ए ए थ्री बटा ए थ्री ए पाँच ये हम निकाल चुके हैं तीन बटा दो, बहुत ही बढ़िया। तो ए सी बटा सी बी क्या हो जाएगा, तीन बटा दो। तो हम कह सकते हैं कि ए सी अनुपात सी बी बराबर होगा तीन अनुपात दो, ठीक है। और यही हमारी रचना थी कि ए सी अनुपात सी बी तीन अनुपात दो है, तो हमने अपनी रचना की प्रमाणिकता कर दी, रचना की जो है हमने औचित्य दे दिया। तो ये हो गई आपकी रचना का प्रमाणिकता। अब दोस्तों इसकी एक और विधि है, उसको भी आप ध्यान से देखिए, तो फिर आपको जो विधि अच्छी लगे आप उस विधि से अपने एग्जाम में, पेपर में, परीक्षा में करके आ सकते हैं। तो एक और विधि है, वो भी बहुत आसान विधि है और उसकी भी प्रमाणिकता है। तो आप दोनों विधियों को देख लीजिए, दोनों को समझ लीजिए, ठीक है। फिर आप किसी भी विधि का प्रयोग कर सकते हैं अपनी परीक्षा में। तो अब हम चलते हैं दूसरी विधि पर। तो आइए दोस्तों, स्वागत है आपका। दूसरी विधि समझ लेते हैं इस प्रमेय की। तो उसकी रचना के चरण, तो पहले तो दिया हुआ रेखाखंड ए बी बना लेंगे, ठीक है। फिर ए बी से न्यून कोण बनाती हुई कोई किरण ए एक्स खींचेंगे जो पहले भी खींची थी हमने, ठीक है। यहाँ तक तो सेम है, ठीक है। न्यून कोण मतलब नब्बे डिग्री से कम का कोण। अब दूसरे चरण में क्या है, कोण बी ए एक्स, ठीक है। बी ए एक्स जो कोण है उसके बराबर एक कोण बनाएँगे, कोण ए बी वाई, ठीक है। और ए एक्स के समांतर एक किरण खींचेंगे बी वाई, ठीक है। तो उसकी विधि को समझ लेते हैं, ठीक है। तो ए एक्स के समांतर हमें बी वाई खींचना है, इसकी विधि समझ लेते हैं हम। पहले तो हम एक प्रकार लेंगे, प्रकार का नुकीला हिस्सा रखेंगे बिंदु ए पर और एक चाप लगा देंगे। ये चाप जो है, ये चाप जो है हमारा ए बी को भी काटेगा और ए एक्स को भी काटेगा, ठीक है, ये चाप लगा दिया। अब जहाँ पर ये ए बी को काट रहा है वो दूरी हमने उतनी ही रखी, ठीक है, और प्रकार को ले गए हम, ठीक है, ये इसी प्रकार को इतनी ही दूरी पर रख कर ले गए बिंदु बी पर नुकीले हिस्से को, ठीक है, और एक चाप लगा दिया, ठीक है, ये चाप ए बी को काटेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फिर से हमने प्रकार ली और ये दूरी नापी, जहाँ पर जो हमने चाप लगाया था बिंदु ए से, वो चाप जो है जहाँ पर ए बी को काट रहा था और जहाँ पर ए एक्स को काट रहा था, उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी को प्रकार से नापेंगे और प्रकार में उतनी ही दूरी रखेंगे नुकीले हिस्से और पेंसिल की। और नुकीले हिस्से को ले जाएँगे ऊपर जो चाप हमने बनाया था बिंदु बी पर प्रकार को रखकर, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर रखेंगे प्रकार का नुकीला हिस्सा और एक चाप लगा देंगे, लाल रंग का चाप लग गया हमारा, ठीक है। अब ये दोनों चाप, ऊपर वाला जो काला चाप है और लाल चाप जहाँ पर एक दूसरे को काटे वहाँ पर एक बिंदु ले लिया। अब बिंदु बी और ये जो बिंदु आया है, इस दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली एक रेखा खींच दी, ठीक है, उसका नाम दे दिया हमने बी वाई, ठीक है, ये एक किरण खींच दी हमने बी वाई किरण, ठीक है, वही हमें खींचनी थी। तो अब यहाँ पर ए एक्स और बी वाई ये दोनों क्या है, आपस में समानांतर होंगे। अब आगे बढ़ते हैं चरण तीन। चरण तीन में हमें क्या करना है, ए एक्स पर हमें तीन बिंदु लेने हैं, A one, A two, A three. तीन क्यों लेने हैं, क्योंकि एम बराबर तीन है, और बी वाई पर हमें लेने हैं दो बिंदु क्योंकि एन बराबर दो है। तो बी वाई पर बिंदु लेंगे, उनका नामकरण कर दिया बी वन बी टू, और ए एक्स पर जो लिए हमने उनका नामकरण कर दिया A one A two A three. A X पर तीन लेंगे क्योंकि एम तीन है, और बी वाई पर दो लेंगे क्योंकि एन दो है, ठीक है। किस प्रकार अंकित करेंगे कि ए से ए वन की जो दूरी है वही दूरी ए वन ए टू की हो, वही दूरी ए टू ए थ्री की हो, जैसा कि विधि एक में किया था हमने। और यही दूरी बी से बी वन की हो और यही दूरी बी वन से बी टू की हो। कैसे करेंगे उसको समझ लेते हैं। प्रकार उठाइए, नुकीला हिस्सा बिंदु ए पर रखिए, अपनी सुविधा के अनुसार पेंसिल को नुकीले हिस्से से कुछ दूरी पर रखिए और एक चाप लगा दीजिए। ये चाप ए एक्स को काटना चाहिए, जहाँ पर भी ए एक्स को काटेगा उसे बिंदु ए वन मान लेंगे हम। अब दूरी को फिक्स रखेंगे, दूरी को नहीं छेड़छाड़ करेंगे, ठीक है, जो दूरी ले ली है अब उसको वही रखना है और प्रकार का नुकीला हिस्सा ले आएँगे बिंदु ए वन पर और फिर पेंसिल से एक और चाप लगा देंगे, जो कि ए एक्स को जहाँ काटेगी उसे मान लेंगे हम बिंदु ए टू। अब प्रकार की जो दूरी है वो तो वही रखेंगे, ठीक है, पेंसिल की और नुकीले हिस्से की। अब नुकीले हिस्से को ले जाएँगे ए टू पर और पेंसिल से लगा देंगे एक और चाप। ये चाप जहाँ पर ए एक्स किरण को काटेगा उसे मान लेंगे बिंदु ए थ्री, ठीक है, तो ये हो गया हमारा बिंदु ए थ्री।
तो दोस्तों प्रकार के नुकीले हिस्से और पेंसिल में दूरी तो अभी वही रखेंगे, ठीक है, और प्रकार का नुकीला हिस्सा रख देंगे हम बिंदु बी पर और पेंसिल से लगा देंगे एक चाप। अब ये चाप बी वाई को जहां काटेगा उसे मान लेंगे बिंदु बी वन, ठीक है। अब प्रकार के नुकीले हिस्से को ले आएंगे हम बिंदु बी वन पर, दूरी वही रहेगी प्रकार के नुकीले हिस्से और पेंसिल की, ठीक है। और पेंसिल से एक और चाप लगा देंगे, ठीक है। ये चाप जहां पर भी बी वाई को काटेगा उसे मान लेंगे हम बिंदु बी टू। तो ये मिल गया हमें बिंदु बी टू। तो ये हमें इस प्रकार मिल गया, ए से ए वन की जो दूरी है वही दूरी ए वन से ए टू की है, वही दूरी ए टू से ए थ्री की है, और वही दूरी बी से बी वन की है, और वही दूरी बी वन से बी टू की है, ठीक है। इस प्रकार हमने रचना कर दी इन बिंदुओं की, A one, A two, A three, B one, B two की। अब आ जाते हैं दोस्तों रचना के चौथे और अंतिम चरण में। बिंदु ए थ्री और बी टू को मिलाइए, ए थ्री और बी टू, इन दोनों बिंदुओं को मिला दीजिए, ठीक है। माना कि यहाँ रेखाखंड ए बी को बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करते हैं, ए बी को जहां पर भी प्रतिच्छेद करेंगे उस बिंदु को हम मान लेंगे बिंदु सी। तब ए सी अनुपात सी बी जो है वो तीन अनुपात दो के बराबर होगा। ए सी और सी बी का जो अनुपात होगा वो तीन अनुपात दो के बराबर होगा, ठीक है। ये तो हो गई दोस्तों हमारी रचना। अब हम इसकी प्रमाणिकता भी देख लेते हैं। तो आइए दोस्तों अब रचना की प्रमाणिकता देख लेते हैं। ये हमने रचना की थी, ए से ए वन की जो दूरी थी वही ए वन ए टू की थी, वही ए टू ए थ्री की थी, वही बी वन बी से बी वन की थी और वही बी वन बी टू की थी। तो अब ए से ए थ्री के बीच की दूरी क्या होगी, ए से ए थ्री के बीच की दूरी ए ए वन धन ए वन ए टू धन ए टू ए थ्री, वही तो लिखा है यहाँ पर, ए ए वन धन ए वन ए टू धन ए टू ए थ्री, ठीक है। और ये सब किसके बराबर है, ए ए वन के बराबर है, ठीक है। तो सबको ए ए वन लिख सकते हैं। तो ए ए थ्री हो जाएगा ए ए वन धन ए ए वन धन ए ए वन, ठीक है, क्योंकि A one A two A A one के बराबर है, A two A three A A one के बराबर है, तो वही लिख दिया हमने। तो ए ए थ्री क्या हो जाएगा, ए ए वन तीन बार है तो तीन गुणा ए ए वन, तो ए ए थ्री हो गया तीन गुणा ए ए वन। अब बात आती है बी से बी टू के बीच की दूरी, ठीक है। ये क्या होगी, बी बी वन धन बी वन बी टू, वही लिख दिया हमने, बी बी वन धन बी वन बी टू, ठीक है। बी बी वन और बी वन बी टू ये भी ए ए वन के बराबर है, तो बी बी टू कितना हो जाएगा दोस्तों, बी बी वन की जगह लिख देंगे ए ए वन, धन का चिन्ह लगा देंगे, और बी वन बी टू की जगह लिख देंगे ए ए वन। तो ए ए वन दो बार लिखा है तो बी बी टू हो जाएगा दोस्तों दो गुणा ए ए वन, ये हो गया। अब अगर हम अनुपात निकाल लें ए ए थ्री बटा B B two, A A three है तीन गुणा ए ए वन वो लिख दिया, बटे में बी बी टू है, बी बी टू है दो गुणा ए ए वन वो लिख दिया, ऊपर ए ए वन है नीचे ए ए वन है, आपस में ये दोनों एक दूसरे को थैंक यू वेरी मच करेंगे और काट देंगे, तो क्या बचेगा हमारा तीन बटा दो। तो ए ए थ्री बटा बी बी टू आ गया हमारा तीन बटा दो, ठीक है। तो ए ए थ्री बटा बी वन बी बटा बी बी टू आ गया हमारा तीन बटा दो, ठीक है।
अब त्रिभुज ए सी ए थ्री, ठीक है, ये त्रिभुज ए सी ए थ्री, ठीक है, नीचे वाला त्रिभुज पीले रंग से दिखाया, और त्रिभुज बी सी बी टू में ऊपर वाला ये त्रिभुज बी सी बी टू, ठीक है, लाल रंग से दिखाया हमने। इन दोनों त्रिभुजों में देख लेते हैं हम, कोण ए बराबर कोण बी, ये जो कोण ए है ये कोण बी के बराबर है, ठीक है, क्योंकि यही हमने रचना की थी, ठीक है, रचना से हमारा आया था ये, तो कोण ए बराबर कोण बी रचना से, ठीक है, कोण है तो एंगल के लिए ए लिख दिया। कोण सी बराबर कोण सी, ठीक है, ये देखिए त्रिभुज ए सी ए थ्री में, ये पीले वाले त्रिभुज में ये कोण सी ये है, और त्रिभुज बी सी बी टू में कोण सी ये ऊपर वाला है, ये दोनों कोण आपस में बराबर होंगे, क्यों? क्योंकि ये क्या है, शीर्षाभिमुख कोण है। अब कोण है तो एंगल के लिए ए लिख दिया हमने। अब ए कसौटी से दोनों त्रिभुज हो जाएंगे समरूप, ठीक है, ए कसौटी से क्रम क्या होगा, कोणों का क्रम लिख देते हैं ए सी, और जो अक्षर बच गया ए थ्री वो लिख दिया। समरूप होगा त्रिभुज किसके, बी सी, बी सी लिख दिया, जो बच गया अक्षर बी टू वो लिख दिया। तो त्रिभुज ए सी ए थ्री समरूप होगा त्रिभुज बी सी बी टू के, ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप होंगे, ठीक है। अगर दो त्रिभुज समरूप हैं तो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा, ठीक है। अब देखिए पहला दूसरा अक्षर पकड़ा तो ए सी, तो दाईं तरफ भी पहला दूसरा अक्षर पकड़ा बी सी, ए सी बटा बी सी बराबर, पहला और तीसरा अक्षर पकड़ते हैं ए ए थ्री, तो दाईं तरफ भी पहला और तीसरा पकड़ेंगे बी बी टू, तो ए ए थ्री बटा बी बी टू के बराबर होगा। तो ए सी बटा बी सी बराबर होगा ए ए थ्री बटा बी बी टू, ठीक है। अब ए ए थ्री बटा बी बी टू हम निकाल चुके हैं, तीन बटा दो है, तो ए सी बटा बी सी जो है वो हमारा किसके बराबर होगा, ए ए थ्री बटा बी बी टू, ठीक है। और ए ए थ्री बटा बी बी टू निकाल चुके हैं हम, तीन बटे दो है, तो ए सी बटा बी सी भी हमारा क्या आ जाएगा, तीन बटा दो, ए सी बटा बी सी तीन बटा दो आ गया, ठीक है। तो बी सी को हम क्या लिख सकते हैं, सी बी लिख सकते हैं, बी सी और सी बी एक ही चीज है, ठीक है, लंबाई ही है, ठीक है, चाहे बी सी लिखें चाहे सी बी लिखें। तो ए सी बटा सी बी आ गया तीन बटा दो, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ए सी अनुपात सी बी होगा तीन अनुपात दो, ठीक है, ए सी और सी बी जो है तीन अनुपात दो होगा, ठीक है। और यही हमने रचना की थी, ए बी रेखाखंड को हमें हमने तीन अनुपात दो में विभाजित करना था, तो हमारी रचना सही है, ठीक है। तो इस तरह हमने रचना की प्रमाणिकता पूरी कर ली। तो दोस्तों आपको जो भी विधि पसंद आई हो, विधि एक या विधि दो, आप उस विधि का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी एक विधि का प्रयोग करेंगे और उसकी रचना की प्रमाणिकता करेंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।